अलोगा जोहिक शब्द तम भोलते हो वो तम भोलते ही भर नहीं हों सुनते भी ओ अपना ही कहा, तुन सुनते भी हो, लेकर जानवर होते हैं नो जुबाली करते हैं, जुबाली क्या मतलब होता है, जुबाली में जानते हैं नो क्या होता है, क्या होता है, गाय वैसों का जानते हैं क्या होता है, पहले अंदर जाता है, फिर जो अंदर का होता है, वो ही बहार बहार आता है तो पुना अंदर जाता है इसलिए भाशा बड़ी अनुखी चीज है अपने शब्द बदर डालो मन बदलेगा अपने शब्दों में नयापन ले आदो सफाई ले आदो मन में भी नयापन और सफाई आएगा जिसकी भाशा मदलने लग जाती है एक ही इंगानी उसका मन मदलने लग जाता है पुराने मनीशियों के बास समझना आती थी इसलिए जब उन्हें शास्त्रों का ध्यान करना होता था तो वो पहले शास्त्रों की भाशा सीकते थे वो कहते थे मैं जासा हूँ ऐसार है करके नया शास्त्र गानी नहीं पाऊंगा और मुझे बदलना है अगर तो मेरी भाशा को बदलना होगा पहले भाशा आए मरी जब नई भाशा आएगी तभी नया शास्त्र आ सकता है अनुवात बड़ी गड़ बात है अनुवात का बदलना होता है भाशा मेरी पड़ानी रहेगी मैं जो भाशा जानता हूँ भाशा मेरी वही रहेगी शास्त्र नया रहेगा ऐसे में बात पूरी बनती नहीं तुम उसका विप्रीट भी करके देख सकते हो तुम अपनी भाशा को और मलिन कर दो तुम देखो तुम्हारा दीरे दीरे जीवन भी और मलिन होता चला जाएगा इसी लिए अनरगल अनाप्षना बखने से बचना चाहिए इसी लिए दुरवचनों का प्रयोक करते समय सतर गहना चाहिए गाली कलोज से इसी लिए साल्हां गहना चाहिए कि जो तुम गाली दूसरे पो दे रहे हो वो गाली को सकता है दूसरा नभी सुने है वो सकता है दूसरा सुनने से बच भी जाए लेकिन किसी और को जो कह रहे थे हो सबसे पहले किसने सुना तो गड़़ हो गई किसी और किलो जो पकाया वो सबसे पहले किसने खाया तो प्रवड हो गई गाली किसको दे दी बचो जवाब प्रमात्मा को समर्पित करके कुछ बातें बोलते हो प्रमात्मा नहीं आता सुनने के लिए प्रमात्मा कोई मतलब ही नहीं है कि आप कौन सी आर्टी आ रहे हो कौन आता है सुनने तुम खुद सुनते हैं वहाँ मत्त है इसका प्रमात्मा नहीं प्रसंद हो जाएगा तुम्हारा अपना उधार होगा जो खड़े हो करके पाठ जात मंत शब्त भजन कीतन इत्यादी होता है उससे बाहर की कोई सत्ता नहीं तुमसे संतुष्टिया प्रसंद नहीं जो भी कुछ कह रहे हो ये स्वयम को सुना रहे हो तुम सुनने ते जो भी कहते हो कहते हो उत्सा भांद है ना दूसरे से जो कहा उसा पथम तुमने सुना जूट अगर कहा तो कानों को जूटी इलत लगा दी तुमने चल कहा तो कानों को चल की लत लगा दी तुमने जैसे जबान होती है उसे जो खिलाते जा उसको उसी की लत लग जाती वैसे ही कानों को जूट की लत लग सकती है कान को जूट की लत लग गई तो फिर अगर कोई आएगा सच बोलने तो कान उसकी बात सुनेंगे यह नहीं कान विद्रोवी हो जाएंगे कान को हमें नहीं सुनना जैसे जबान नहीं खाना चाहती जटोड़ी होई जबान तो प्रद उसे सुखा खिलाओ कुछ साथ तो खिलाओ कुछ तो मना कर देती है तो कान हो जाएंगे फिर कानों में अगर मंत्र पढ़ेंगे शलोक पढ़ेंगे, दोहें पढ़ेंगे तो कान पढ़ेंगे भद्दी बात कान मस्तश को संदेश भेजेंगे सो जाओ दिन भर अगर तुमने मादक संगीत सोना है उत्तेजना पून, भ्रहम पून मसाले से भरा हुआ दिन भर तुम्हारा कानों ने यही ग्रहन किया है और शाम को अगर फिर उन्हें मिलें खृष्ण के शलोक संदे को तो कान पहेंगे सुझा नहीं संदा जैसे होता है न कि चटोरे आदमी को पता भी हो कि सामने जो रखा है वो उसकी सेहत के लिए अच्छा है तो कहेगा भाई बीमार रहना पसंद है यह नहीं खाता है कि दलिया नहीं खाऊंगा, फिरड़ी नहीं खाऊंगा नीम का रस नहीं पिऊंगा क्योंकि दिन भर जो उसने सेवन करा है उस सेवन ने उसे वही बना डाला है अब जो बन गया है उसका और दलिया खिचड़ी और नीम का कोई मेल नहीं हो रहा ठीक वैसे ही तुमने दिन भर जो शब्द सुने है तुमने दिन भर जो गीत सुने है वो इस गीता से अब मेल ही नहीं खाते तु कौर कर ले ना दिन भर कौन से गीत सुनते है दिन भर जो गीत सुन रहे है वो सुनने के बाद गीता तुम्हें प्यारी नहीं लगेगी दिन भर जो वचन सुने जा रहे है वो पीए जा रहे है उन वचनों के बाद कृष्ण के वचन तो न सुहाएंगे नहीं गीता कोई धठना नहीं है गीता एक निरंतर्ता है वो निरंतर्ता होगी तो पूरी होगी और नहीं होगी तो नहीं होगी नदी ऐसा नहीं होता कि जरा सी देर के लिए है नदी होती है, तो परवत से लेके समुद्र तक पूरी होती है, नहीं को नहीं होती है, नदी ऐसा नहीं है कि बीच में अचानक सरासी देर के लिए पकट होगी फिर नदी नहीं है, गीता भी नदी है, इस जगे को घाट जानना, यहां हम उतर भर रहे हैं नदी में, घाट में नदी पैदा नहीं होती, घाट में नदी में उतरा जाता है, हम उतर रहे हैं नदी में, पर उतरोगी तो तब जो पहले हो, होगी तो पूरी होगी, नहीं को नहीं होगी, तो यह मैं समझना है कि यहां आते हो तो यहां गीता पाठ हो जाना है यहां का पाठ बस घाठ है यह जो पाठ है यह बस घाठ है नदी ही सूख गई तो घाठ क्या करेगा सूखी नदी पर भी तो घाठ हो सकते हैं घाठ है नदी ही नहीं है कहा उतरोगी दिन भर ऐसे रहा करो कि फिर जब यहाँ पे आओ तो सूखे ना आओ, भाव के साथ आओ फिर मैं तुम्हारे ही भाव में उतरने में मदद कर सकता हूँ पर तुम वो भाव लेके ही नहीं आए तो एक घाट क्या करेगा सधान व्यक्ति और गुरु में जरा सा यह यह अंतर होता है आम आदमी घाट होता है घाटा, गुरु खाट होता है घाट मतलब जिसमें कुछ है और सीमा है घाट मतलब जो एक अनंत्ता में प्रविष्ट कराने का साधन बन जाए अनंत भाव है उसमें जो उतार देवो गुरु और भाव नहीं है एक सीमित्ता है तो घाट जीवन समझे लो घट से घाट तकी आत्रा होगी अनंत्ता है